C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूरवा, भाग एक।
चौबीसवां पाठ, Doctor, पृष्ठ संख्या 117 से 120 प्रस्तुत है पाठ Doctor.
सुशीला, नमस्ते Doctor साहब।
Doctor, आइए मैडम, कहिए, आपको क्या कष्ट है?
सुशीला, मैं ठीक हूँ Doctor साहब। यह मेरा बेटा रमेश है। इसे कल से बुखार है। देखिए, परसों से स्कूल में परीक्षा शुरू होगी, इसलिए मुझे बड़ी चिंता है।
Doctor, बेटे, मेरे पास आओ, इस स्टूल पर बैठो। बताओ, तुम्हें क्या कष्ट है? रमेश, Doctor साहब, मुझे खांसी आती है। खांसी के कारण रात भर नींद नहीं आती। Doctor, तुम्हें भूख लगती है? रमेश, Doctor साहब, मुझे बिल्कुल भूख नहीं लगती।
Doctor रमेश के छाती और पीठ पर स्टेथोस्कोप लगाकर जाँच करता है।
Doctor, लंबी सांस लो और तेज सांस लो, अपनी जीभ दिखाओ बेटे। अच्छा।
सुशीला, Doctor साहब, कोई परेशानी की बात तो नहीं?
Doctor, नहीं, रमेश को मामूली बुखार है, सर्दी जुकाम के कारण। दवाई लिख देता हूँ, दो दिन में ठीक हो जाएगा।
सुशीला, रमेश को खाने में क्या दूँ Doctor साहब?
Doctor, इसे हल्का खाना दीजिए, सब्ज़ी का सूप पिलाइए। रमेश, मुझे संतरा और सेब पसंद हैं, क्या मैं खा सकता हूँ? Doctor, हाँ बेटे, फल खाओ, बीच-बीच में पानी पियो।
सुशीला, Doctor साहब, इसे दूध दूँ या कॉफ़ी?
Doctor, चाय कॉफी बिल्कुल नहीं, सिर्फ़ दूध दीजिए। दवाएँ लिख रहा हूँ, दिन में तीन बार दीजिए। रात को सोने से पहले यह गोली खिलाइए।
सुशीला, धन्यवाद Doctor साहब, नमस्ते।
Doctor, नमस्ते।
अभ्यास। एक। अब आप इन शब्दों को बोलिए। कष्ट,
कष्ट,
करना,
करना,
लेना,
लेना,
लगना,
लगना,
तेज,
तेज,
बुखार,
बुखार,
खांसी,
खांसी,
परेशानी,
परेशानी,
पीठ,
पीठ,
खराब,
खराब,
हल्का,
हल्का,
मामूली,
मामूली,
शाबाश,
शाबाश,
सीना,
सीना,
छाती,
छाती,
जीभ,
जीभ,
करना,
करना,
खूब,
खूब,
सिर्फ,
सिर्फ,
गोली,
गोली,
परीक्षा,
परीक्षा,
चिंता,
चिंता,
नींद,
नींद,
बिल्कुल,
बिल्कुल,
जांच,
जांच,
सांस,
सांस,
भूख,
भूख,
प्यास लगना।
प्यास लगना।
अब इन वाक्यों को सुनिए और दोहराइए। एक, मुझे बुखार है।
मुझे बुखार है।
दो, हमें खुशी है।
हमें खुशी है।
तीन, तुम्हें क्या कष्ट है?
तुम्हें क्या कष्ट है?
चार, आपको खांसी भी है?
आपको खांसी भी है?
पाँच, उसे आराम है।
उसे आराम है।
छः, उन्हें कोई बीमारी नहीं है।
उन्हें कोई बीमारी नहीं है।
तीन, इन शब्दों को सुनिए, समझिए और दोहराइए। तकलीफ, कष्ट,
तकलीफ, कष्ट,
पीना, पिलाना,
पीना, पिलाना,
हल्का, भारी,
हल्का, भारी,
पास, दूर,
पास, दूर।
खाना, खिलाना,
खाना, खिलाना।
मामूली, साधारण,
मामूली, साधारण।
तेज, धीमे,
तेज, धीमे।
पसंद, नापसंद,
पसंद, नापसंद।
चिंता, फ़िक्र,
चिंता, फ़िक्र।
सीखना, सिखाना,
सीखना, सिखाना।
खराब, अच्छा,
खराब, अच्छा।
दिन, रात।
दिन, रात।
चार। अब मैं आपको कुछ शब्द दे रहा हूँ। आपको उन शब्दों से वाक्य बनाने हैं। ये शब्द चार स्तंभों में हैं। पहले स्तंभ में शब्द हैं, मुझे, रमेश को, पिताजी को, लीला को, हमें। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं, उस बात की, कल से, बड़ी। तीसरे स्तंभ में शब्द हैं, चिंता, कष्ट, बुखार, खुशी, भूख। चौथे स्तंभ में शब्द हैं, है, लगती है। आपको प्रत्येक स्तंभ में से एक एक शब्द या शब्द समूह लेकर वाक्य बनाने हैं। जैसे, मुझे कल से कष्ट है। पिताजी को बड़ी चिंता है। पिताजी को बड़ी भूख लगती है। इसी प्रकार आप भी वाक्य बनाइए। पाँच। अब मैं आपको कुछ शब्द दूँगा। ये शब्द दो अलग-अलग स्तंभों में हैं। आपको समान अर्थ वाले शब्दों का मिलान करना है। पहले स्तंभ के शब्द हैं कष्ट, मामूली, ठीक, बुखार, सीना।
दूसरे स्तंभ के शब्द हैं छाती, ज्वर, परेशानी, साधारण, स्वस्थ। उदाहरण के लिए मैंने बुखार का मिलान किया है ज्वर से। छः। अब आपको कुछ अधूरे वाक्यों को पूरा करना है। इन्हें पूरा करने के लिए मैं आपको कुछ शब्द दे रहा हूँ। ये शब्द हैं परीक्षा, हल्का, नींद, पसंद, कष्ट। और वाक्य हैं, एक, खांसी के कारण रात भर रिक्त स्थान नहीं आती। दो, मुझे सेब और संतरा रिक्त स्थान हैं। परसों से स्कूल में रिक्त स्थान शुरू होंगी। चार, रमेश तुम्हें क्या रिक्त स्थान है? पाँच, रमेश को रिक्त स्थान खाना देना चाहिए। छः, प्रमिला को रिक्त स्थान चाहिए। सात, पिताजी रिक्त स्थान जाएँगे। आठ, आशा रिक्त स्थान आएगी। इन वाक्यों को पूरा करने के लिए शब्द एक बार फिर से सुन लीजिए। परीक्षा, हल्का, नींद, पसंद, कष्ट। सात। अब आप वाक्यों को बदलिए। जैसे, मैं परेशान हूँ। इस वाक्य को मैंने बदला है, मुझे परेशानी है। इसी प्रकार आप इन वाक्यों को बदलिए। एक, गीता बहुत खुश है। हम बहुत चिंतित हैं। तीन, रमेश एक महीने से परेशान है।
आठ। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक। रमेश को क्या कष्ट है? दो। सुशीला को किस बात की चिंता है? तीन। रमेश ने Doctor से क्या कहा? चार। Doctor ने जाँच करने के बाद सुशीला से क्या कहा? पाँच। Doctor ने रमेश को क्या खाने की सलाह?
योग्यता विस्तार। विद्यार्थी एक दूसरे का हालचाल पूछते हुए आपस में संवाद कर सकते हैं, जैसे, क्या हाल है? ठीक हूँ। तबीयत ठीक नहीं है। दो दिन से बुखार है। बढ़िया है, आदि।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.